तो दोस्तों, आज बनाते हैं कुछ नया नाश्ता और वो भी बिना ताम झाम के घर की चीज़ों से बना हुआ नाश्ता। ऐसा नाश्ता कि मेहमान भी पूछेंगे आपने कैसे बनाया। घर में कुछ भी नहीं है, फिर भी गेहूं के आटे और आलू से आप इस नाश्ते को बना सकते हैं। तो चलिए देर किस बात की, शुरू करते हैं इस टेस्टी से नाश्ते को बनाना। तो नमस्कार दोस्तों, mamtakirasoi में आपका स्वागत है। मैं ममता दुबे आज बनाने जा रही हूँ gehun ke aate ka nashta। मेरी ये रेसिपी पूरी देखिएगा और रेसिपी पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, बेल आइकन दबाना मत भूलिएगा। इस नाश्ते को बनाने के लिए देखिए मैंने लिया है एक कप गेहूं का आटा। जब भी आप गेहूं के आटे से कोई नाश्ता बनाते हैं तो उसे अच्छे से छान के लें। इससे नाश्ता बहुत ज़्यादा स्वादिष्ट होता है और देखने में भी अच्छा होता है। अब हम डालेंगे चिली फ्लेक्स, अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डालिएगा, जैसा तीखा पसंद करते हैं। अब उसके बाद हम डाल देंगे नमक और नमक डालने के बाद हम डालते हैं एक चम्मच तेल। तेल कोई सा भी डाल सकते हैं, जो तेल आप यूज़ करते हैं। अब इन सारी चीज़ों को अच्छे से मिलाने से पहले हम डालेंगे बारीक कटी हुई हरी धनिया। इससे नाश्ते का टेस्ट भी अच्छा आता है और नाश्ता देखने में भी बिल्कुल टेस्टी और परफेक्ट लगता है। तो सारी चीज़ों को पहले इस तरीके से मिला देते हैं और सारी चीज़ों को अच्छे से मिलाने के बाद अब हम डालेंगे बारीक कटा हुआ हरा धनिया। ये देखिए, आप चाहें तो इस प्रोसेस को चम्मच से भी कर सकते हैं, पर हाथों को अच्छे से वॉश कर लीजिएगा और इस तरीके से हाथों से मिलाएंगे तो सारी चीज़ें बहुत अच्छे से इसमें मिक्स हो जाएंगी। तो यहाँ पे देखिए सारी चीज़ों को हमने बहुत अच्छे से मिला लिया है और ये नाश्ता हमें आलू और गेहूं के आटे से बनाना है। तो मैंने पहले ही आलू को बॉईल करके और ग्रेट करके रख दिया है। अब देखिए चम्मच से यहाँ पे दो बड़े चम्मच निकाल लेंगे। ये जो हमारा मिक्सचर है आटों का, तो इस तरीके से निकाल के अलग रख देते हैं। ये देखिए टोटल मैंने एक कप आटा लिया है। आप अगर इस नाश्ते को ज़्यादा मात्रा में बनाना चाहते हैं तो दो कप आटे में भी बना सकते हैं। अब हम इसमें डालेंगे पानी और पानी डाल के इसे टाइट डो लगा लेंगे। तो ये देखिए इस तरीके से पानी एक बार ज़्यादा मत डालिएगा, क्योंकि आटे की क्वांटिटी कम है तो पानी भी थोड़ा-थोड़ा डालिएगा। एक बार ज़्यादा पानी डालेंगे तो आटा हमारा गीला हो जाएगा और हमें यहाँ पे थोड़ा सा डो सख्त चाहिए। इस तरीके से अच्छे से गूंथ के मैंने यहाँ पे तैयार कर लिया है, आप देख पा रहे होंगे। थोड़ा-थोड़ा पानी डालते हुए यहाँ पे इस तरीके का सख्त डो हमने बना के तैयार कर लिया है। ये देखिए इस तरीके से अच्छे से इसे मसल देंगे हाथों से, ताकि जब हम इसे बेलें तो ये अच्छे से चपाती की तरह बेल पाए। ये देखिए अब मैं इसे ढक के थोड़ी देर तक एक साइड में रखूंगी, ताकि ये जो डो है वो एकदम अच्छे से तैयार हो जाए रेस्ट करके। ये देखिए मैंने बहुत टाइट बनाया है और तब तक हम कर लेंगे दूसरा काम। तो यहाँ पे हम इसे एक साइड में कर देते हैं। और अब हमने जो बॉयल आलू लिए थे उसे ले लिए हैं। मैंने इसे यहाँ पे ग्रेट करके लिया है, आप चाहें तो इसे हाथों से भी मैश करके ले सकते हैं, पर आप जब भी हाथों से मैश करें या ग्रेट करें आलू बिल्कुल एकदम अच्छे से मैश होना चाहिए, ताकि इसमें छोटे बड़े टुकड़े ना रहें। अब इसमें डालेंगे लाल मिर्च का पाउडर थोड़ा सा इसके बाद हम थोड़ा सा गरम मसाला पाउडर डाल देंगे। ये देखिए, मसाले हमने थोड़े थोड़े से ही लिए हैं। और अब हम डाल रहे हैं चाट मसाला हाफ टी स्पून। आप इसके जगह पे अमचूर पाउडर का भी यूज़ कर सकते हैं। थोड़ा सा नमक डालेंगे, ये देखिए, और हरा धनिया भी डाल देंगे। सारी चीज़ों को अच्छे से मिला लेंगे। तो यहाँ पे देखिए मैं हाथों से ही इसे अच्छे से मिला लेती हूँ। ये मसाला जितना ही चटपटा रहेगा नाश्ता आपका उतना ही स्वादिष्ट बन के तैयार होगा, टेस्टी और चटपटा बनेगा। तो इस मसाले को अगर और स्पाइसी रखना चाहते हैं तो आप थोड़ा सा इसमें मिर्च और गरम मसाला, अमचूर पाउडर और डाल सकते हैं। और अब हमने उस मिक्सचर को एक साइड में कर दिया है जो आलू का हमने बना के रखा है, और जो मैंने दो चम्मच आटे में से निकाला था आटा, उसे हम इस तरीके से घोल बना के तैयार कर लेंगे। तो थोड़ा-थोड़ा पानी डालेंगे, बहुत पतला घोल भी नहीं बनाएंगे और बहुत टाइट घोल भी हमें नहीं बनाना है। तो इस तरीके से देखिए हम बना लेते हैं। इसका बैटर है जो थोड़ा सा पतला ही रखिएगा। ये देखिए इस तरीके का यहाँ पे हमारा बैटर बन के तैयार है। तो चलिए इसे भी रख देते हैं एक साइड में और आटे को चेक कर लेते हैं। आटा हमारा सेट हो चुका है और अब हम इसकी एक ही लोई बना लेंगे और इसे सूखे आटे में डस्ट कर लेंगे। इसे डस्ट करने के बाद हम इस तरीके से इसे बेल देंगे, एक बड़ी सी चपाती का आकार देंगे। ये देखिए, बहुत ज़्यादा आपको पतला भी नहीं बेलना है और बहुत ज़्यादा मोटा भी नहीं बेलना है, मीडियम बेल के तैयार करिएगा। तो यहाँ पे देखिए एक तरह तरीके की हमने बड़ी सी चपाती बना ली है। और अब इस पे हम आलू की स्टफिंग रखेंगे। जो हमने आलू का मसाला तैयार करके रखा था उसे रख देंगे इस तरीके से और इसे अच्छे से फैलाएंगे। आप चाहें तो हाथों से फैला सकते हैं या फिर चम्मच से भी फैला सकते हैं। जिस तरीके से आपको इजी लगे उस तरीके से आप पूरे में अच्छे से फैलाइएगा। ये देखिए इस तरीके से हम फैला लेंगे। तो आप देख पा रहे होंगे सारे मसाले को हमने अच्छे से फैलाया है। ये देखिए अब हम इसे रोल कर देंगे। अच्छे से फैलाने के बाद एक साइड से हम अच्छे से इसे रोल करेंगे, दबा दबा के रोल करिएगा ताकि बीच में जगह ना बचे। ये देखिए मैं टाइट रोल कर रही हूँ इसे, इस तरीके से मोड़ते जाएंगे और रोल कर लेंगे और इसे थोड़ा सा इस तरीके से रोल करेंगे ताकि जो मसाला है अंदर सारे अच्छे से सेट हो जाए। ये देखिए अब हम कर लेते हैं इसे कट। तो साइडों का थोड़ा थोड़ा सा हिस्सा हम निकाल देते हैं जहाँ पे मसाला नहीं है। अब हम यहाँ पे आधे आधे इंच की दूरी पर हम इस तरीके से कट करेंगे। ये देखिए तो यहाँ पे फटाफट कट करके तैयार कर लेते हैं। अब यहाँ पे एक एक उठाएंगे और इस तरीके से इसे थोड़ा सा प्रेस कर देंगे। जैसा आप वीडियो में देख पा रहे होंगे उसी तरीके से प्रेस करके रखते जाइएगा। ये देखिए तो यहाँ पे देखिए जो सारा नाश्ता है हमने इस तरीके से प्रेस करके एक प्लेट में लगा लिया है और अब एक को डालेंगे इस घोल में जो हमने घोल तैयार करके रखा है, ये देखिए। और एक तरफ रख देंगे ऑयल गर्म होने के लिए गैस पे और इस तरीके से घोल में डिप करेंगे और गर्मा गर्म तेल में इसे डाल देंगे। इसी तरीके से सारे नाश्ते को डिप करके डालते जाएंगे। ये देखिए, तेल को गर्म रखिएगा। अगर तेल मीडियम गर्म होगा तो ये नाश्ता ढेर सारा तेल सोख लेगा, इसलिए जब भी कोई नाश्ता बना रहे हो तो तेल को अच्छा गर्म रखिएगा। यहाँ पे देखिए इसी तरीके से हम सारे नाश्ते को डाल देंगे। तो दोस्तों ये देखिए घर की चीज़ों से बनने वाला ये नाश्ता है। इस नाश्ते को बनाने के लिए आपको बाजार से कुछ भी नहीं लाना है, सारी चीज़ें आपके घर में हैं। तो जब भी आपका मन हो या फिर कोई मेहमान आए तो फटाफट आप इस नाश्ते को बना दीजिएगा। बहुत ही कुरकुरा और क्रिस्पी बनता है, खाने में बहुत ही स्वादिष्ट लगता है। अब हम इसे डाल के अलट पलट के अच्छे से फ्राई कर लेंगे कलर चेंज होने तक। तो देखिए यहाँ पे हमने कर लिया है फ्राई और इसे निकाल लेते हैं एक स्ट्रेनर पे। ये देखिए, ताकि जो भी एक्स्ट्रा ऑयल है दोबारा से कढ़ाई में गिर जाए और सेम प्रोसेस से हम सारा नाश्ता इसी तरीके से फ्राई करके तैयार कर लेंगे। अब इसे हमने कर लिया है गर्मा गर्म सर्व। ये देखिए मैंने सर्व किया है धनिए की चटनी और टोमेटो केचप के साथ। आप अपनी मनपसंद चटनी के साथ सर्व कर सकते हैं। और ये देखिए नज़दीक से मैं दिखा रही हूँ, बहुत ही लाजवाब है। और अब देखिए कितना ज़्यादा कुरकुरा और क्रिस्पी बनके तैयार हुआ है। तो चलिए दिखाते हैं आपको। मेरी ये रेसिपी ज़रूर बनाइएगा, आप सबको बहुत पसंद आने वाली रेसिपी है। ये देखिए, है ना बेहद कुरकुरा नाश्ता। तो इस नाश्ते को पूरा देखिएगा और मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आप मेरी रेसिपी कहाँ से देख रहे हैं। तो चलिए मिलते हैं एक नए दिन और एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बाय बाय दोस्तों एंड टेक केयर।